Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ 38 साइज़ में ब्लाउज़ का back neck design शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले पेपर पेस्टिंग ले ली है नेक cutting करने के लिए। तो यहाँ पर हम इसकी जो विड्थ रख रहे हैं नीचे की तरफ से वो थ्री इंच पर मैंने इधर रखी है और ऊपर से मैं इसे पौने तीन इंच पर नेक की विड्थ इधर रख रही हूँ। इधर से हम लेंथ की मार्किंग कर लेते हैं। लेंथ हमें तैयार टेन पॉइंट फाइव इंच पे रखनी है, उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर निशान लगा रहे हैं। ब्लाउज़ की cutting इधर मैंने करके रखी हुई है। तो यहाँ पर हम पहले स्क्वायर पार्ट तैयार करेंगे। तो पॉट नेक हम इसमें ब्लाउज़ में तैयार करेंगे, तो उसकी हम यहाँ पर शेप बना रहे हैं। इस तरीके से हाफ इंच बाहर की तरफ करते हुए हमने इसकी गोलाई को मिलाया है। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें नेक की विड्थ को और लेंथ को अपने अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा भी सकते हैं। तो यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा करते हुए यहाँ पर मैंने नेक की मार्किंग को कंप्लीट कर दिया है। तो यहाँ पर ऑल पिन लगाकर पहले मैं इस पेपर पेस्टिंग को सेट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से हम नेक की cutting करेंगे। जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैंने कट करके अलग कर दिया है और जो हमने निशान लगाए हुए हैं इसी के ऊपर से हम इसको कट करते हुए जा रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताना और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो के बारे में समय पर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पर नेक की cutting हमारी कंप्लीट हो गई है। हम प्रॉपर इसकी शेप देकर इसे तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी cutting कंप्लीट कर ली है। तो अब हम इसे रफ़ कपड़े पर चिपका कर, प्रेस की हेल्प से चिपका कर इसे तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये रफ़ कपड़ा इधर ले लिया है, जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक इसमें से बचा हुआ था लाइनिंग वाला, इसी के ऊपर हम इसे प्रेस की हेल्प से चिपका कर इसे तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा तैयार हो गया है और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। हाफ इंच का मार्जिन हम इसमें रखेंगे चारों तरफ से और जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके अलग कर देंगे। तो यहाँ पर जो हमारे कॉर्नर हैं उन्हें भी हम कट कर देंगे इस तरीके से, ताकि ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारा फोल्ड होने में आसानी हो जाए। तो यहाँ से हम बड़ा बकिया करते हुए इधर सिलाई लगाते हुए जा रहे हैं नेक को हम फिनिशिंग देने के लिए। तो यहाँ पर चारों तरफ से भी हम फैब्रिक में कट लगाएंगे ताकि ये फैब्रिक हमारा पलटने में आसानी हो जाए। तो इसी तरीके से मैं पूरे ही नेक में सिलाई लगाकर इसे तैयार कर लिया है। तो ये हमारे नेक की कंप्लीट stitching इधर हो गई है। अब हम इसे बीच से फोल्ड कर कर इसकी मार्किंग करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बीच सेंटर की इधर हमने मार्किंग को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर हमने ब्लाउज़ का लाइनिंग वाला फैब्रिक और मेन फैब्रिक को इधर सीधे से सीधा मिलाते हुए हम कमर वाले हिस्से को स्टिच करेंगे, हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। मैं यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा कमर पट्टी इधर अटैच नहीं करूँगी। मैंने डायरेक्ट ही दोनों ही फैब्रिक को मिलाते हुए इधर सिलाई लगाकर इसे तैयार किया है।
तो ये हाफ़ इंच की सिलाई हमारी इधर कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे सीधा कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इन दोनों ही फैब्रिक को सीधा कर लिया है और जो हमारी एक्स्ट्रा जो हमारी सिलाई की फैब्रिक था उसे हमने अंदर की तरफ कर दिया है और यहाँ से हम इसमें बैठी सिलाई लगाकर इसे तैयार करेंगे। किनारे पर हम ये बैठी सिलाई लगाकर इसे तैयार कर रहे हैं। चारों तरफ से भी हमें इसे सिलाई लगाकर इसे पक्का कर लेंगे दोनों ही फैब्रिक को मिलाते हुए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कमर वाले हिस्से पर इसकी सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। अब चारों तरफ से रब सिलाई लगाकर भी हम इस दोनों ही फैब्रिक को अटैच कर लेते हैं। हमें इसे अच्छे से सेट करते हुए जाना है ताकि हमारे ब्लाउज़ के अंदर कोई भी एक्स्ट्रा क्रिप्स या सिलवट ना रहे, उसका हमें ध्यान रखना है। हाथ से हम इसे फैब्रिक को एक बराबर करते हुए जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी सिलाई को कंप्लीट कर लिया है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी हम कट कर देंगे। चारों तरफ से एक इक्वल हम इसे कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक को पूरे में ही कट कर दिया है। तो ये हमारा पैटर्न हमारा तैयार हो गया है ब्लाउज़ का बैक वाला और इस पर भी हम बी सेंटर की मार्किंग इधर कंप्लीट हो गई है। यहाँ से बी सेंटर की हमने cutting करके इसे तैयार कर लिया है। जो हमने नेक का पैटर्न तैयार किया था उसे भी हम इस तरीके से बी सेंटर में मिलाएंगे और ऑल पिन की हेल्प से इसे सेट कर लेंगे इधर, ताकि सिलाई लगाने में जब हम नेक को अटैच करें तो आसानी हो जाए और ये हिले ना। चारों तरफ से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो जो हमारी पेस्टिंग है उसके बिल्कुल किनारे पर हम इसकी सिलाई लगाते हुए जाना है ताकि ये नेक हमारा बहुत ही आसानी से और फिनिशिंग के साथ तैयार हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी सिलाई को कंप्लीट कर दिया है। नेक हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। तो जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। अंदर की तरफ जितना भी हमारा है, हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम इस फैब्रिक को कट कर रहे हैं। पूरे ही नेक में हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे ताकि ये नेक आसानी से हमारा पलट जाए और फिनिशिंग के साथ ये हमारा नेक तैयार हो। फ्रेंड्स, अगर आपका कोई क्वेश्चन रहे तो हम आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें कट लगा कर इसे तैयार कर लिया है। कॉर्नर हमारे अच्छे से शार्प निकले उसके लिए हम किसी नुकीली चीज़ से इसे सीधा कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे ऐसे भी फोल्ड कर सकते हो।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसे सीधा कर लिया है। आप यहाँ पर रफ सिलाई लगाकर भी इसे तैयार कर सकते हैं। मैं इसमें डायरेक्ट ही तुरपाई करूँगी, तो उसके लिए मैं इधर सिलाई लगाकर इसे तैयार नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर हम डोरी अटैच करेंगे इसमें नेक में, और यहाँ पर गोल्डन कलर की हम यहाँ पर लेस अटैच करेंगे इसके चारों तरफ से। तो मैंने ये पतले वाली लेस इधर ली है, इसे हम यहाँ पर अटैच करेंगे किनारे पर। तो ये हमारा बहुत ही सुंदर और फिनिशिंग के साथ नेक बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं किनारे पर इसकी सिलाई करते हुए जा रही हूँ, लेस को अटैच करते हुए। आप चाहें तो पहले इधर सिलाई लगाकर इस नेक को तैयार कर सकते हो, बाद में इधर लेस भी अटैच कर सकते हैं, पर मैं डायरेक्ट ही इसे लेस अटैच कर रही हूँ इधर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं किनारे पर इसकी सिलाई करते हुए जा रही हूँ। बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी हमारी ये लेस लगकर अटैच हो जाती है। इस कुर्ती के, इस ब्लाउज़ का हमने नेक स्लीव का भी डिज़ाइन इसमें बनाया हुआ है। आप, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से इसकी वीडियो, स्लीव डिज़ाइन की भी वीडियो आप इसमें देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं टक्स भी इसमें अटैच कर देती हूँ। 4.5 इंच पर यहाँ पर हम इसमें टक्स की इधर सिलाई कर रहे हैं। तो बैक वाला पार्ट हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। आप चाहें तो इधर डबल लेयर में भी इस लेस को अटैच कर सकते हो। मैं इधर सिंगल में ही इसे अटैच किया है। तो ये हमारी टक्स इसमें डलकर तैयार हो गई हैं। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारा नेक बनकर तैयार हुआ है। ऊपर की तरफ जो हमारे कॉर्नर है उधर हम मैं डोरी इसमें अटैच करूँगी। Thanks for watching.